So I can learn how to love.
Hello everyone, I am Deep. इस वीडियो में हम BLIE-227 DDC 19th EDITION की प्रैक्टिस करने वाले हैं।
ये वीडियो हमारी पार्ट फोर है, इसमें हम सीखने वाले हैं how to use relative index.
Introduction.
आइए सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि relative index होता क्या है। पहला point, relative index is the third volume of DDC। Relative index, DDC का थर्ड वॉल्यूम होता है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि डीडीसी के टोटल थ्री वॉल्यूम्स होते हैं। पहला वॉल्यूम जो होता है वो होता है इंट्रोडक्शन एंड टेबल का, सेकंड वॉल्यूम जो होता है वो शेड्यूल का होता है, एंड थर्ड वॉल्यूम जो होता है वो relative index का। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, it is arrange in alphabetical order. ये अरेंज होता है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा डिक्शनरी में वर्ड्स को अरेंज किया जाता है एक अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, वैसे ही, आ, relative index को भी अरेंज किया जाता है एक अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। तो हम कह सकते हैं ये डिक्शनरी की तरह अरेंज किया जाता है।
Next point, relative index bring all the related aspects of a subject at one place.
कहने का मतलब है कि relative index में एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के सभी पहलुओं को एक साथ एक जगह पर रख दिया जाता है। इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाना चाहूँगी। मान लेते हैं एक सब्जेक्ट लेते हैं इंग्लिश, ठीक है। relative index के केस में English as a main class रखा जाता है, ठीक है। उसके अंदर सब क्लासेस के तौर पे रखा गया होगा, लैंग्वेज दे रखा होगा, लिटरेचर दे रखा होगा, टेबल दे रखा होगा। तो ऐसे सब क्लासेस सारे पहलुओं को एक साथ रख दिया गया है मेन क्लास के अंदर, ठीक है। एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के, के अंदर ही सभी पहलुओं को एक साथ रख दिया गया है एक जगह पर, ठीक है। अगर मैं बात करूँ शेड्यूल की, तो शेड्यूल के केस में क्या होता है, सभी चीज़ बिखरे हुए होते हैं। For example English, English literature ढूंढना चाहती हूँ तो लिटरेचर के लिए मुझे जाना पड़ेगा 800 पे। अगर मैं लैंग्वेज ढूंढना चाहती हूँ तो लैंग्वेज के लिए मुझे जाना पड़ेगा 400 पे। अगर मैं टेबल ढूंढना चाहती हूँ तो टेबल मेरे को, अ, जाना पड़ेगा टेबल नंबर 6 पर। तो कहने का मतलब है relative index में सभी पहलुओं को एक साथ रखा जाता है और शेड्यूल में वो चीज़ बिखरे हुए होते हैं। Next point, it follow hierarchical order. इसका मतलब है कि, अ, relative index में ये हायरार्की को फॉलो करता है। Okay, some of the abbreviations are, अब हम कुछ एब्रीविएशंस देख लेते हैं जो कि relative index में इस्तेमाल होते हैं। पहला point, G E N dot W K S dot, तो ये इस्तेमाल होता है जर्नल वर्क्स के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है एस ए, एस ए इस्तेमाल होता है सी ऑल्सो के लिए। एस ओ सी डॉट, तो इसकी इस्तेमाल होता है सोशल के लिए। S P E C dot specific के लिए इस्तेमाल होता है। S P E C dot J U R dot, ये इस्तेमाल होता है स्पेसिफिक जुरिस्डिक्शन के लिए। नेक्स्ट होता है ओ टी, ये इस्तेमाल किया जाता है ओल्ड, टेस्टेमेंट। एंड नेक्स्ट होता है एस टी, तो ये होता है सेंट के लिए।
जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये हमारी relative index की बुक है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले एब्रीविएशंस आता है,
एब्रीविएशंस का इस्तेमाल होता है कि बहुत सारे एब्रीविएशंस का इस्तेमाल किया जाता है हमारे relative index में। अभी जो हमने पहले देखा था ये कुछ थोड़े बहुत एग्जाम्पल्स थे एब्रीविएशंस के जो relative index में इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे एब्रीविएशंस हैं जो आ, आपको relative index में इस्तेमाल किए जाते हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जो A D M I N dot, ये एडमिनिस्ट्रेशंस के लिए इस्तेमाल करा जाता है। ए डी वी इस्तेमाल किया जाता है एडवर्टाइजमेंट के लिए। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो एब्रीविएशंस हैं जो इस्तेमाल किए जाते हैं relative index में, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से हमारी relative index की बुक हो गई स्टार्ट। तो यहाँ पे देखो ए, पहले ए वाले वर्ड आ रहे हैं, ठीक है। आगे आगे आप करते जाओगे फिर बी वाले वर्ड आएंगे, फिर सी वाले वर्ड आएंगे, फिर डी वाले, जैसे डिक्शनरी में होता है सेम उसी की तरह आपको दे रखा होगा। इसका पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी जिससे आप प्रैक्टिस कर पाओ अच्छे से क्वेश्चंस की। अभी तक हमने थ्योरी समझी थी कि relative index होता क्या है। अब हम practical क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे कि relative index का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। Okay, question 1, library science. Library science का क्या क्लास नंबर होता है relative index के अंदर, वो सर्च करते हैं। लाइब्रेरी साइंस ढूंढने के लिए लाइब्रेरी एल से स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले हम एल वाले कॉलम पे जाएंगे, ये रहा एल, ओके। तो सबसे पहले हम लाइब्रेरी देखेंगे, लाइब्रेरी कहाँ लिखा हुआ है वो सर्च करते हैं। ये रहा लाइब्रेरी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं लाइब्रेरी। लाइब्रेरी ऐसा मेन क्लास है। अब हमें उसमें सर्च करना है साइंस। साइंस कहाँ है वो सर्च करते हैं। हम्म, ये रहा, जैसे कि आप देख सकते हैं साइंस। साइंस का क्लास नंबर होगा 020। तो हम कह सकते हैं लाइब्रेरी साइंस का हमारा क्लास नंबर होगा 020। सो फाइनली लाइब्रेरी साइंस का क्लास नंबर होगा 020। क्वेश्चन नंबर 2, इंग्लिश लिटरेचर। अब हम सर्च करेंगे कि इंग्लिश लिटरेचर का क्लास नंबर क्या होगा relative index में। इंग्लिश वर्ड ई से स्टार्ट होता है, that's why हम ई वाले कॉलम पे जाएंगे सबसे पहले। अब वहाँ पे सबसे पहले हमें जाना होगा इंग्लिश में। इंग्लिश सर्च करते हैं अब हम, ये रहा इंग्लिश, ठीक है। इंग्लिश ऐसा मेन क्लास हमें मिल गया। इंग्लिश लिटरेचर ढूंढ रहे थे, अब हम लिटरेचर सर्च करेंगे। तो लिटरेचर कहाँ लिखा हुआ है वो देखते हैं। ये देखो लिटरेचर, ये रहा लिटरेचर 820, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हमारा इंग्लिश लिटरेचर का क्लास नंबर होगा 820। फाइनली हम कह सकते हैं कि इंग्लिश लिटरेचर का हमारा क्लास नंबर होगा 820। क्वेश्चन नंबर 3, एग्रीकल्चर लाइब्रेरी। अब हमें सर्च करना है कि एग्रीकल्चर लाइब्रेरी का क्या क्लास नंबर होगा। हमें सर्च करना है बुक एग्रीकल्चर लाइब्रेरी। तो एग्रीकल्चर ए से स्टार्ट होता है तो ए वाले कॉलम पे जाएंगे, ठीक है। वहाँ पे सर्च करेंगे एग्रीकल्चर।
हम सर्च कर रहे हैं एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे हमें मिल गया एग्रीकल्चर, ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। एग्रीकल्चर में हमें चेक करना है लाइब्रेरी, ठीक है, लाइब्रेरी कहाँ लिखा है वो सर्च करते हैं, यहाँ तो नहीं है। नेक्स्ट आगे देखते हैं, ये एग्रीकल्चर वाला ही चल रहा है अभी, कंटिन्यूड है। तो सी, जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा लाइब्रेरीज। तो हम कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर और लाइब्रेरीज का क्लास नंबर होगा zero two six point six three. So finally हम कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर लाइब्रेरी का क्लास नंबर होगा zero two six point six three relative index के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर, पोएट्री। अब हम सर्च करेंगे कि पोएट्री का क्या क्लास नंबर होगा relative index के अंदर। पोएट्री सर्च करने के लिए सबसे पहले हम पी वाले कॉलम पे जाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब हम इस पर सर्च करेंगे पोएट्री, सर्च करेंगे पोएट्री। जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा पोएट्री। पोएट्री अभी है क्या? पोएट्री हमारा लिटरेचर का पार्ट होता है। तो देखिए लिटरेचर से रिलेटेड कुछ है, तो ये एक टेबल के अंदर आता है लिटरेचर सब डिवीज़न में। तो L I T dot S U B dot, ये हमने शॉर्ट फॉर्म में भी पढ़ा था। तो हम कह सकते हैं कि पोइट्री का मेन क्लास होगा वन। सो फाइनली हम कह सकते हैं कि पोइट्री का क्लास नंबर होगा one. Question number five and last हमारा क्वेश्चन होगा इस वीडियो का, जापानीज़। इसका मेन क्लासेस क्या होगा relative index में, वो सर्च करते हैं। हम वर्ड ढूंढ रहे हैं जापानीज़। जापानीज़ स्टार्ट होता है जे से, तो जे वाले कॉलम पे जाएंगे। जे वाले कॉलम पे जाकर हमें सर्च करना है जापानीज़ वर्ड, तो वो सर्च करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा जापानीज़ वर्ड, ठीक है, यहाँ पे। अब जापानीज़ जो है एज अ लैंग्वेज भी है और एक तरीके से एज अ पीपल भी है, एक पर्टिकुलर एरिया का लोग भी हैं, उनको भी जापानीज़ कहा जाता है। तो हम किस क्या ढूंढ रहे हैं वो सर्च करना पड़ेगा। हम बुक के बारे में ढूंढ रहे हैं, सॉरी हम ढूंढ रहे हैं पीपल के बारे में, कि जापानीज़ लोगों के बारे में, उसकी क्लास नंबर ढूंढना चाहते हैं, तो वो सर्च करते हैं पीपल के बारे में। तो पीपल सर्च करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा पीपल, आर ई एन के हाइफन लगाने के बाद लिखा हुआ है नाइन फाइव सिक्स, तो हम कह सकते हैं कि इसका क्लास नंबर होगा नाइन फाइव सिक्स। सो फाइनली हम कह सकते हैं कि जापानीज़ का क्लास नंबर होगा nine five six. I hope so आपको सारे डाउट्स क्लियर हो रहे होंगे कि किस तरीके से हम relative index का इस्तेमाल करते हैं एंड uh, relative index क्या होता है। uh, सारे डाउट्स क्लियर हो रहे होंगे। जो भी अगर आप लोगों को डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं।
I want you so bad.